Hello everyone, hello dear ATPians, welcome to ATP Star, the super learning platform. कैसे हो Guys? बढ़िया, बिंदास, मस्त। तो यार देखो, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट का JEE Main 2021 exam हो चुका है, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका कल होने वाला है। तो यार देखो, अगला स्पेकुलेशन सभी स्टूडेंट्स का यही होगा और आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स के दिमाग में ये सवाल कौंध रहे होंगे कि सर एक्सपेक्टेड Cut Off क्या है और अगर हम इतना मार्क्स लेके आ रहे हैं, इस पर्टिकुलर शिफ्ट में लेके आ रहे हैं, तो हम कितना परसेंटाइल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इस तरह के बहुत सारे सवाल आपके दिमाग में होंगे, क्योंकि आप इमेजिन करना चाहते हैं कि आपका ड्रीम कॉलेज आप अचीव कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, कौन सी ब्रांच आपको मिलेगी, है ना। इस तरह के बहुत सारे सवाल आपके दिमाग में होंगे। तो यार देखो, जो भी मैं बातें यहाँ पे बताने वाला हूँ अपने इतने सालों के एक्सपीरियंस के बेसिस पे बता रहा हूँ और जो भी अब करंट सिनेरियो है उसके हिसाब से आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मेरा जो ओपिनियन है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा और उसके बाद मैं आपको बताने वाला हूं कि भाई अब इस समय क्या चार चीजें आपको करनी चाहिए जो इस समय के लिए बहुत बहुत क्रूशियल है। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिए, आपके लिए बहुत बहुत हेल्पफुल होने वाला है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे देता हूं। यार कल यानी ट्वेंटी सेवेंथ को आठ बजे एक स्पेशल लाइव सेशन होने वाला है आठ बजे आप सभी के लिए नेक्स्ट attempt के लिए। जैसे हम फाइनल स्टेप बैच लेके आए थे उसी तरीके से आपके लिए कुछ स्पेशल आने वाला है। तो कल सेशन में जरूर आइएगा, नीचे लिंक दिया हुआ है। तो पहले से ही फुल जोश में यार लाइक कर देना, क्योंकि आप जानते हो यार पूरी टीम ATP star का मेरा उसी से ही मोटिवेशन आता है। तो कल लाइव जरूर आइए आठ बजे, आपके लिए बहुत कुछ खास आने वाला है August attempt के लिए। तो यार देखो, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस समय एक्सपेक्टेड Cut Off के जो जितने भी वीडियोस बहुत डिटेल एनालिसिस वाले हैं उनसे बचिए, क्योंकि देखिए एनालिसिस करने के लिए क्या होता है कि काफी ज्यादा सैंपल स्पेस चाहिए होता है, काफी सारा डेटा चाहिए होता है, ठीक है। अभी बताओ इतना सारा डेटा जो लगभग हजार स्टूडेंट्स का सैंपल स्पेस है वो कहां से मिलेगा? तो यानी lack of suitable sample space नहीं होता हमारे पास उतना सैंपल स्पेस, ताकि तो हमें अंदाजा नहीं लग पाएगा कि यार एक्सपेक्टेड Cut Off क्या होता है, ये क्या हो सकता है। उसके अलावा अगर पेपर के लेवल की अगर हम बात करें तो शिफ्ट में पेपर का लेवल जो है ऑब्वियसली शिफ्ट में चेंज होता है, पेपर वाइज भी सब्जेक्ट वाइज भी चेंज होता है। और ये जो डिफिकल्टी लेवल है, सबसे बड़ी बात है यार ये सब्जेक्टिव है, यानी किसी के लिए ये पेपर काफी डिफिकल्ट हो सकता है, किसी स्टूडेंट के लिए मॉडरेट भी हो सकता है। अब डिफिकल्टी लेवल जो है ना वो कोई जीरो और वन तो है नहीं, डिफिकल्ट कोई बहुत ज्यादा भी हो सकता है, कोई बहुत आसान भी हो सकता है, यानी it's all relative, समझ रहे हो आप सभी। यानी उसके बेसिस पे जो कट ऑफ्स में डिफरेंस आने वाला है, जो स्कोर पे परसेंटाइल में वेरिएशन आने वाला है, शिफ्ट वाइज जो वेरिएशन आने वाला है, हर शिफ्ट में नंबर ऑफ स्टूडेंट्स भी वेरी कर रहे हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें कुछ स्टूडेंट्स को री attempt भी मिलेगा, जो स्टूडेंट बेचारे ऐसे एरियाज से बिलोंग करते थे जहां बाढ़ आ गई थी, आप सभी को पता होगा। यानी इन सारी चीजों का Cut Off पे कहीं ना कहीं इंपैक्ट आएगा। तो जैसा कि आप समझ सकते हो कि इतने सारे वेरिएबल्स हैं, इसीलिए ऐसे केस में एक्सपेक्टेड Cut Off हम अपने आप से अंदाजा नहीं लगा सकते हैं। इवन कोई भी वीडियो कितना भी क्लेम करे लेकिन बहुत ज्यादा वेरिएशन आएगा, तो उसमें हम डिपेंडेंट भी नहीं रह सकते, तो उसमें अपना टाइम वेस्ट आप नहीं करें, यानी Cut Off के ड्रामे से, परसेंटाइल वाले उससे आप बचें, ठीक है ना।
अभी एक्सपेक्ट कर पाना, एग्जैक्ट बता पाना बहुत डिफिकल्ट है। Now the point is what's next, अब हमें किन बातों का ख्याल रखना है। तो देखो, सबसे इंपॉर्टेंट बात इस समय जो होती है वो होती है एनालिसिस। भाई आइडेंटिफाई करें कि इस बार जो पेपर आपने दिया उसमें किस तरह की मिस्टेक्स आपसे हुई, क्या-क्या प्रॉब्लम हुई, क्योंकि अभी देखो, अभी आपने पेपर दिए हैं तो पेपर दिए हैं तो आपके दिमाग में बहुत सारी चीजें फ्रेश होंगी, है ना। तो आप अगर एनालिसिस करेंगे तो आपको अंदाजा लग जाएगा कि कहां पे गलतियां हुई हैं। तो ये करने का सबसे अच्छा समय है, सबसे अच्छा समय है। यानी अब आप में से कई तरह के स्टूडेंट्स होंगे, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनका JEE Main बहुत अच्छा चला गया है, बहुत अच्छा चला गया है, जिनका बहुत अच्छा चला गया है, यानी उनको जो कॉलेज अगर अच्छा मिल रहा है, आपको दिख रहा है ऑलरेडी, और जिन्होंने पहले भी बहुत अच्छा परसेंटाइल अचीव किया है, वो स्टूडेंट अब पूरा फोकस जेईई एडवांस पे कर सकते हैं। वो स्टूडेंट पूरा फोकस जेईई एडवांस पे कर सकते हैं और अब जो बचा हुआ समय है पूरा का पूरा उनको एक्सक्लूसिवली जेईई एडवांस पे ही फोकस करना चाहिए। ओके Guys, अच्छा अगर आप चाहते हैं कि हम जेईई एडवांस के लिए, जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स एक्चुअली डिमांड कर रहे थे कि सर आरसीसी यानी रैपिड क्रैश कोर्स का जो सेकंड बैच है वो लेके आए, तो बहुत सारे स्टूडेंट डिमांड कर रहे थे। तो अगर आप ऐसा चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिएगा कि do you want RCC 2.0 batch और नॉट। अगर ऐसा हुआ, अगर आप चाहेंगे तो हम ट्वेंटी नाइन्थ को आरसीसी लॉन्च करेंगे। नेक्स्ट अगर बात यह है कि अगर आप एडवांस पे पूरा फोकस नहीं कर रहे हैं तो क्लियर दिमाग में बिठाइए कि भाई मुझे अब JEE Main पे फोकस करना है, यानी August attempt पे ही फोकस करना है, ठीक है। तो August attempt में सीधी बात है, आपका प्लान इतना होना चाहिए कि जो एग्जिस्टिंग आपका स्कोर जितना भी आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, अगर उससे आप 50 मार्क्स इंक्रीज कर लेते हैं तो काम हो जाएगा। एक महीने में सही में 50 मार्क्स इंक्रीज हो सकते हैं, it is actually possible, ठीक है। तो उसके लिए मैंने बताया आपको एनालिसिस बहुत काम आएगा कि भाई कहां कहां मिस्टेक हुई, किस तरह की मिस्टेक हुई, क्या आपने एग्जाम में जाके फैल गए थे या एग्जाम में आपका you know temperament loose हो गया था, या कंसेप्चुअल मिस्टेक आपने की, या कैलकुलेशन एरर करी, किस तरह की गलतियां आपसे हुई, इस समय आपके दिमाग में बिल्कुल फ्रेश होंगी, ठीक है। और उसके बाद जो ये August attempt के लिए आपको पूरा जो बीच में प्लान है वो अपने को बना लेना है। उसके लिए जो आपके लिए हम कुछ लेके आ रहे हैं उसका आप यूज कर सकते हैं। वो क्या है वो कल ही आपको 8 बजे पता लगेगा, ठीक है ना। और पहले से ही लाइक कर देना, है ना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन देखना और पहले से ही लाइक कर देना फुल जोश में, है ना, ओके। तो उसके साथ साथ भी आप तैयारी कर सकते हो, रिवीजन कर सकते हो, टेस्ट दे सकते हो, राइट। उसके अलावा अगली पॉसिबिलिटी कई स्टूडेंट्स के लिए ऐसा है जो जिनके दिमाग में होता है कि शायद एक महीने से अब इतना इंपैक्ट नहीं आने वाला, ठीक है, उनकी प्रिपरेशन में या जो उनका ड्रीम कॉलेज है उसके हिसाब से अगर उनको ऐसा फील आ रही है, क्योंकि बाद में फिर क्या होता है कि नेक्स्ट जो attempt होता है जो जनवरी या फरवरी में मान लीजिए, तो टाइम और कम मिलता है, तो फिर अगले attempt की भी अच्छे से तैयारी नहीं हो पाती। तो ऐसे स्टूडेंट्स का अगर दिमाग में आ रहा है और पेरेंट्स का भी कंसेंट है तो ऐसे केस में you can think of dropping, आप ड्रॉप करने का प्लान कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे केस में एक महीना भी आप ढंग से पढ़ नहीं पाएंगे और बाद में आपका नुकसान होएगा। तो आपको अर्ली एडवांटेज मिल सकता है और आप ड्रॉप करके तैयारी करना शुरू कर सकते हो। लेकिन ये सब आप पे निर्भर करता है। आप खुद से पूछिए कि आप क्या फील कर पा रहे हैं, क्या आप जो अच्छा कॉलेज अचीव करना चाहते हैं इस बार अगर वो कर पा रहे हैं तब तो कोई दिक्कत है ही नहीं, otherwise you can go for this, ठीक है। और अगर आप ड्रॉप करने का प्लान बना रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स हमसे एक्चुअली रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर वॉरियर बैच जो है जेईई एडवांस के लिए 2022 के लिए वो लेके आए या एकलव्य बैच लेके आए, तो अगर आप चाहते हैं हम आपके लिए वो लेकर आए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, क्योंकि उसी से हमें पता लगता है कि आपकी नीड क्या है। Okay guys, so dear students, आप सभी को कल 8 बजे लाइव सेशन में जरूर आना है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहीं से आप पहले से ही उस पर फुल पावर से लाइक कर दीजिएगा। और अभी आप एनालाइज करिए बढ़िया से, अपने को फोकस करना है अगले attempt पे, और जिन स्टूडेंट्स का बहुत अच्छा हो गया है they can focus exclusively on JEE advance. And, uh, उसके अलावा अगर आपको लग रहा है कि आपको एक चांस और लेना है तो और अभी आप उतना अच्छा नहीं कर पाएंगे, then you can choose for drop as well. Okay guys, बाकी अगेन एक्सपेक्टेड cut off और इस सब के चक्कर में पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि रिजल्ट्स बहुत ही जल्दी आएंगे, आपको पता लग ही जाएगा। Okay guys, so focus on your preparation and the next attempts and move on. Okay guys, I wish you all the best on the behalf of team ATP Star. Love you all.